सो हेलो दोस्तों, स्वागत है दोस्तों Pawan electrician work में। आज के इस वीडियो में जानेंगे सीखेंगे दोस्तों कि चेंजर का कनेक्शन किस प्रकार से किया जाता है, जो गवर्नमेंट का लाइन आया रहता है और जनरेटर कनेक्शन कैसे बनाएं, ठीक है। तो इस वीडियो में सारा चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पर एक नट लगा हुआ रहता है, उसको खोल लेंगे, ठीक है। जो कि मेरा चेंजर खुल चुका है, देख सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो चारों कवर है, चारों कवर को सबसे पहले निकाल लेना है, ठीक है। दो ब्लू है, दो रेड है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको निकाल लेते हैं। चलिए दोस्तों सबसे पहले हम चारों कवर को खोल लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रू दिया हुआ है, इसको खोल लेंगे। देख सकते हैं हमारा दो कवर खुल चुका है, ठीक है। इसी तरह चारों कवर को खोल लेना है, ठीक है। और दो कवर उधर बचा हुआ है, इसको रखते हैं साइड में हम लोग। देखिए हम लोग चारों कवर को खोल चुके हैं, ठीक है। इसको रख देते हैं साइड में, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। इस वीडियो में सारा चीज आप लोग को बारीकी चीज से हम लोग बताने वाले हैं दोस्तों, तो ठीक है, वीडियो में बने रहिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी आप लोग को समझ में आएगा किस प्रकार से चेंजर का कनेक्शन किया जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चार टर्मिनल है, जो कि देख सकते हैं एक दो तीन चार, ठीक है। ऊपर में चार टर्मिनल है, उसके बाद नीचे में चार टर्मिनल है, एक दो तीन चार, ठीक है। तो मैं बता दूं दोस्तों, सबसे पहले आप लोग को चेक करना है कि यहाँ पर देख सकते हैं एक पत्ती दिया हुआ है, उसमें कहीं जो यहाँ पर स्क्रू रहता है उसको टाइट अच्छी तरह से कर देना है, लूज एकदम नहीं रखना है। लूज रखिएगा तो स्पार्क करते करते ये जल्दी ही खराब हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले इसको चेक कर लेना है कि कोई नट लूज ना रहे, टाइट हो चुका है। तो मैं बता दूं मैं बता दूं दोस्तों कि जो ये पत्ती आप देख रहे हैं, ये पत्ती है घर के लोड के लिए, ठीक है। जो कि देख सकते हैं एक पत्ती इधर दिया हुआ है, एक पत्ती इधर इधर दिया है, ठीक है। जो कि इससे यहाँ से यहाँ कनेक्ट हुआ है और ये वाला यहाँ से यहाँ कनेक्ट हुआ है, ठीक है। तो ये घर के लोड के लिए, ठीक है। और बाकी जो दो टर्मिनल देख रहे हैं नीचे से, नीचे से आप गवर्नमेंट या जनरेटर का लाइन दे सकते हैं, ठीक है, न्यूट्रल और फेज, यहाँ पर भी न्यूट्रल और फेज, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम कनेक्ट कर करते हैं और आप लोग को दिखाएंगे कि किस प्रकार से कनेक्शन किया जाता है, ठीक है। और लाइन चालू करके भी दिखाएंगे किस तरह से काम करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम सप्लाई लाइन को जोड़ लेंगे। देख सकते हैं दोस्तों हम लोग के पास चार तार है, जो कि एक गवर्नमेंट तार के लिए आया हुआ है, जो कि खंबे से आता है दो तार, वो तार है न्यूट्रल और फेज, और ये जनरेटर कनेक्शन के लिए है न्यूट्रल और फेज, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों हम गवर्नमेंट लाइन का कनेक्शन करेंगे, जो कि हमारा ऊपर से कनेक्शन करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर छेदा दिया हुआ है, उसमें तार को पार करेंगे। देख सकते हैं मेरा तार पार हो चुका है, ठीक है। तो मेरा फेज का कनेक्शन देख सकते हैं, ये पत्ती वाला कनेक्शन में जो पत्ती है यहाँ से यहाँ कनेक्ट है, उसमें गवर्नमेंट लाइन नहीं जोड़ेंगे, ठीक है। इसमें इसमें जोड़ा जाता है, उसमें रहेगा लोड, जो कि घर का आपका जो लोड रहेगा वही तार इसमें आके जुड़ेगा, ठीक है, न्यूट्रल और फेज। तो हम सबसे पहले इसमें जोड़ते हैं। मेरा फेज कनेक्ट हो चुका है, तो न्यूट्रल जोड़ते हैं, फिर इसमें साइड में जोड़ना है, जो कि देख सकते हैं न्यूट्रल और फेज मेरा कनेक्टर हो गया है, जो कि हम पत्ती में नहीं जोड़े हैं, ठीक है। साइड साइड में जो टर्मिनल दो है उसमें जोड़े हैं, जो कि मेरा गवर्नमेंट तार के लिए, ठीक है। तो उसके बाद हम जनरेटर का कनेक्शन करते हैं, जो कि मेरे पास न्यूट्रल और फेज है, जनरेटर का वायर आया हुआ है, तो इसको भी हम नीचे से फर्स्ट में यहाँ छेदा दिया हुआ है उसमें पार कर लेते हैं, ठीक है। जो कि देख सकते हैं हमारा तार यहाँ पर पार हो चुका है, तो न्यूट्रल के सीधा न्यूट्रल ही जोड़ना है, ठीक है। न्यूट्रल का कनेक्शन हो चुका है, उसके बाद हम फेज का कनेक्शन करेंगे, जो कि जनरेटर से आया हुआ है हमारा दो तार। जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों मेरा गवर्नमेंट का तार यहाँ पर कनेक्शन हो चुका है और इधर जनरेटर का भी कनेक्शन हो चुका है, देख सकते हैं। यहाँ पर हम पत्ती में कनेक्शन नहीं किए हैं, पत्ती में आप लोगों को बार बार हम बोल रहे हैं कि इसमें घर का लोड जो रहेगा आपका, जो तार आया रहेगा दो गो न्यूट्रल और फेज, उसी को कनेक्शन करना है, ठीक है। तो हम लोग आप, आप लोग को समझाने के लिए एक सौ वाट का बल्ब ले लिए हैं, ठीक है। तो इसमें हम जोड़ के आप लोग को समझाएंगे किस तरह से नीचे ऊपर काम करता है, ठीक है, हैंडल करने से। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसको हम जोड़ लेते हैं, ठीक है। इसको रखते हैं हम साइड में, इसको यहाँ से फिर पार कर लेंगे नीचे साइड से, आप ऊपर से भी पार कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसको जोड़ना है, जो पत्ती लगा हुआ रहता है कनेक्ट इससे और इससे कनेक्ट रहता है, उसी में आप लोग को घर का लोड वाला वायर जोड़ना है।
एक तार कनेक्ट हो चुका है, दूसरा तार भी कनेक्ट करेंगे पत्ती वाला में, जो कि पत्ती लगा रहता है उसमें नीचे से ऊपर कनेक्ट रहता है, उसी में जोड़ना है। जो कि आप देख सकते हैं मेरा कनेक्ट हो चुका है, दो तार गवर्नमेंट का और दो ब्लैक और रेड जनरेटर का, ठीक है, और दो येलो तार है वो मेरा घर का लोड है, ठीक है। चलिए दोस्तों एक बार आप लोग को समझा देते हैं, मेरा कनेक्शन रेडी हो चुका है, ठीक है। जो कि आप देख सकते हैं मेरा एक न्यूट्रल तार है गवर्नमेंट का और मेरा फेज तार है, ठीक है, जो कि मेरा इस टर्मिनल में जोड़ा गया है और एक इस टर्मिनल में जोड़ा गया है, ठीक है। और ये जो पत्ती वाला देख रहे हैं इसमें पत्ती लगा हुआ है जो कि इससे इससे कनेक्ट है, ठीक है, और एक पत्ती इससे इससे कनेक्ट। तो इसमें आप ऊपर नीचे कहीं भी लोड वाला तार जोड़ सकते हैं, हमने नीचे से जोड़ा है, ठीक है, जो कि आप देख सकते हैं जो दोनों दोनों येलो तार है, जो कि हम बल्ब के सहारे से आप लोग को समझा रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जनरेटर का तार आया हुआ है, दो तार न्यूट्रल और फेज, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग न्यूट्रल न्यूट्रल का कनेक्शन किए हुए हैं और इधर फेज का कनेक्शन किए हैं। इधर लोड वाला तार है जो कि देख सकते हैं बल्ब वाला तार है, दोनों येलो तार है, ठीक है। और मैं बता दूं ये किस तरह से काम करता है। यहाँ पर देख सकते हैं दो पत्ती लगा हुआ है, दो इस साइड लगा हुआ है, दो इस साइड लगा हुआ है। जब हैंडल हम नीचे साइड करते हैं तो दोनों यहाँ पर इससे इससे टच हो जाता है और ये वाला इससे टच हो जाता है, ठीक है। तो मेरा न्यूट्रल के साथ न्यूट्रल कनेक्ट हो जाता है, उसके बाद फेज के साथ फेज में घर में चल जाता है, ठीक है। तो इस तरह काम करता है। इधर नीचे करिएगा तो ये काम करेगा, बीच में रखिएगा तो जनरेटर जो चेंजर है वो ऑफ हो जाएगा, ऊपर साइड करिएगा तो ऊपर साइड जो आप कनेक्शन किए रहेंगे गवर्नमेंट का या जनरेटर का, उससे उसमें टच हो जाएगा, न्यूट्रल के साथ न्यूट्रल, फेज के साथ फेज, ठीक है। तो इसी तरह काम करता है। तो चलिए आप लोग को दिखाते हैं किस तरह से ये काम करता है। लाइन चालू करके हम दिखा रहे हैं बल्ब के सहारे से, जो कि देख सकते हैं मेरा सौ वाट का बल्ब एक है, ठीक है। अभी देख सकते हैं मेरा हैंडल अभी बीच में है, तो बीच में से होने से लाइन आपका कट जाएगा, ठीक है। आप नीचे करिएगा तो जनरेटर लाइन हो जाएगा, ऊपर करिएगा तो गवर्नमेंट का लाइन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम नीचे की ओर करते हैं। देखिए नीचे करने से मेरा जनरेटर का लाइन जो था वो काम कर रहा है, ठीक है। मेरा बल्ब ग्लो हो चुका है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ टच हो जाता है तो यूला यूला कनेक्ट हो गया, यूला यूला कनेक्ट हो गया, ठीक है। तो अब चलिए हम ऊपर का लाइन करते हैं, ऊपर तरफ करते हैं।
देखिए बीच में कट गया, ऊपर में भी लाइट जल रहा है, ठीक है दोस्तों। जब हम हैंडल ऊपर किए तो देख सकते हैं ये जो पत्ती बना हुआ है चिमटा, ये दोनों आके इसमें सट गया, ठीक है। जो कि मेरा न्यूट्रल जो आया हुआ है गवर्नमेंट तार वो, और मेरा घर का लोड जो पत्ती है उसमें दोनों सट सट गया, ठीक है, पत्ती को। तो इसमें इसमें लाइन आ गया, फिर इसमें फेज है, इसमें से इसमें लाइन आ गया, ठीक है, तो इसलिए लाइन जल गया। इसी तरह नीचे भी है, दोनों ये वाला टर्मिनल शॉर्ट हो जाता है, ये वाला ये वाला, तो इसलिए लाइन जलता है। चेंजर का ये काम रहता है फेस को चेंज करने का, ठीक है। आशा करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो को अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। अगर ऐसा ही वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है देखने में तो सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, और बेल आइकन को ऑल में कनेक्ट कर दें, घंटी को दबा दें दोस्तों, ठीक है। तो आप लोग यहाँ तक देखें लास्ट तक, आशा करता हूँ आप लोग को समझ में आया होगा। और अगर समझ में नहीं आया है तो मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, 24 घंटा के अंदर आप लोग को कमेंट का रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों यहाँ तक देखने के लिए। मिलते हैं आप लोग के साथ अगले वीडियो में।